नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म मंगलवार 31 october 2023 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया नक्षत्र, राशि और जन्म अक्षर क्या रहेगा, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म 31 october को सुबह 12 ए एम से चार बजकर एक मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण कृतिका नक्षत्र का चौथा चरण, वृष राशि और ए अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म चार बजकर दो मिनट ए एम से नौ बजकर छप्पन मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का प्रथम चरण, वृष राशि और ओ अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म नौ बजकर सत्तावन मिनट ए एम से तीन बजकर चौवन मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का दूसरा चरण, वृष राशि और वा अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म तीन बजकर पचपन मिनट पी एम से नौ बजकर पचपन मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का तीसरा चरण, वृष राशि और वी अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म नौ बजकर छप्पन मिनट पी एम से तीन बजकर अट्ठावन मिनट ए एम एक नवंबर दो हज़ार तेईस को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का चौथा चरण, वृष राशि और वो अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। धन्यवाद।